लोग नहीं देखे हैं वो लोग अप्लेश में जाकर उसे देख सकते हैं उससे रिलेटेड हम इस वीडियो में बात करेंगे मैथमेटिस में कौन सा चैप्टर इस वीक हम लोग पढ़ने वाले हैं उसके बात से बैसिक साइनस एंग्जिनिंग हो गया और जीकि हो गया जनल सा है उसमें पूरा चैप्टर तो आप कंप्लीट नहीं कर पाएंगे उसमें को कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ने चाहिए उसको मैं इसमें बताऊंगा और इसका पीडिया जो है मैं अपने टेलिग्राम ग्रूप पे अपलोड कर दूँगा तो उसका लिंक भी मैं नीचे स्टेडी प्लान का दूसरे वीक का जो प्लान है वह मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं पहले वीक में हम लोगों ने देखा था कि जो नंबर सिस्टेम से चैप्टर थे मैथमेटिक्स में उसको कवर करना था और दो प्रिविएस येर पेपर आपको सॉल्व करने थे प फिर उसके बाद से जो चैप्टर सुरू होगा वो होगा स्रिफ परसेंटेज चैप्टर दूसरे वीक में केवाल हमको परसेंटेज चैप्टर कंप्लीट करना है यही से क्यों मैं सुरुवात कर रहा हूं नंबर सिस्टम के बाद क्योंकि परसेंटेज चैप्टर एक ऐसा जिसका यूज बहुत सारे अर्थमेटिक के चैप्टरों में यूज होता है और इसके अगर question solve करेंगे तो हो सकता है बहुत से other chapter के भी question इसमें include हो जाएं और ये बहुत ही important chapter होता है इसके help से आप बहुत सारे percentage चीजें याद होते आती हैं और अलग-अलग chapter में इसका बहुत की use होता है तो इसलिए मैंने इसकी शुरुआत की है और इसमें कौन-कौन से topics हैं किसकी topic से question बनते हैं वो topic मैं यहाँ पर लिखा हूँ इसके अलावा भी बहुत से topic होंगे जब आप paper solve करेंगे जब chapter पढ़ेंगे इसके अलावा भी topic हो सकते हैं जिसमें सबसे पहला जो topic ह यहाँ पर problem based on numbers मतलब number के अधार पर जो problem बनती है percentage में जैसे कह जाता है कि कोई भीन है जिसमें अंसक में 10% की बिर्दी होती है हर में 10% की बिर्दी होती है या decrement होता है तो total उस भीन में कितना change जाएगा यह आपको निकालना रहता हैं दूसरा type है income expenditure और saving को लेकर के I में बिर्दी हो जाना किसी के खर्च में इतना percent की कमी हो जाना तो saving में क्या change जाएगा इस तरह के question आपने देखा होगा तो दूसरा type यह हो गया तीसरा है इसमें price increase और decrease करने का जैसे माल लीजे चावल में जैसे माल लीजे चावल के price में आगर 10% की बिर्दी होती है तो उसका खपत में क्या change जाएगा इस तरह से related question इसमें बनते हैं एक फोर्थ नमर का mixture based question अब देखिए mixture based question में क्या होता है कि अगर कुछ सी माल लीजे पानी और चीनी का घोल है या फिर नमक का घोल है इस तरह से उसमें अगर माल लीजे उसमें एक लीटर पानी और मिला देते हैं तो उसमें नया percentage या फिर दोनों में ratio में क्या change जाएगा इस तरह के question आपको देखने को मिलेगा next है election based question ये भी बहुत अच्छा question बनता है जैसे दो उमिदवार खड़े है किसी को total vote का 20% मिलता है और हारने वाले उमिदवार को कितना vote मिलेगा या फिर total मतदान करने वालों उसको बेचा जाता है तो उसमें इतने percent का commission बनता है तो actual price निकालना या फिर उसमें love निकालना ये आपको इसमें पूछा जाता है next है income tax based question अब देखें income tax मतलब क्या है कि अगर आप कितना income कमाते हैं उसमें 10% tax लग जाता है उसके बाद से अब actual आपकी income कितनी रह जाते ह tax में अगर 20% की विर्दी की जाती है तो आपके IP क्या प्रवा पड़ेगा इस तरह के question जब आप देखेंगे तो income tax based पे question इस तरह से बनते हैं population based बहुत ही important है जैसे माल ये किसी गवाँ में जो जन संख्या पूर्सों और महिलाओं की जन संख्या पूर्सों में 10% की कालना या फिर लड़के लड़कियों का जो क्लास में जो संख्या होती है उसमें चेंजेज करके question बनता है इससे यह भी बहुत अच्छा topic है population based question percentage से हो जाता है best on examination examination में क्या होता है कि जैसे माल ये कहा जाए कि किसी परिच्छा में 10% बच्चे फेल हो गए हैं फिर उसमें 20% लड़कियां फेल हुई है 10% लड़के फेल हुए हैं तो इस तरह से total participate करने वाले लड़कों की या फिर छात्रों की संख्या उसमें पूशी जाती है passing marks को लेकर कि इसमें question बनते हैं तो ये भी topic बहुत important है percentage में next है geometry से related जैसे क्या होता है किसी आयत के लंबाई में 10% की बिर्धि कर देना तो उसके area में क्या change जाएगा उसके volume में क्या change जाएगा और किसी work को लेकर के question पूश देना किसी triangle को लेकर के question पूश देना तो इस त अलावा भी अगर profit and loss के question percentage से हो जाते हैं इसलिए मैंने percentage chapter से शुरुआत किया है तो इस week आपको mathematics में percentage chapter को पूरा complete करना है और ये आसान chapter नहीं है इस chapter में भी अगर आप 300 question plus अगर आप इसमें solve करेंगे तो ही आपका topic complete हो पाएगा क्योंकि इसमें बहुत सारा topic है और हर topic से भी अगर आप 5-10 question, 15 question अगर करते हैं तो आपका topic आपके complete हो पाएगा, total इसमें देखिए topic मैंने 10 topic इसमें लिखे है 15-20 question, 15-20 question अगर आप करते हैं तो 200-200 question के आसपास में आपका question चला जाएगा, next subject है reasoning को लेकर के दूसरे week में हमें reasoning में कौन सा chapter पढ़ना है तो मैंने इस हफते इसको target लिया है clock and calendar को, बहुत important chapter होता है और इसमें जो basic थोड़े मोडे जो trick होते हैं, इसमें formula होते हैं उसके अधार पर ये question निकलना होता है, जैसे angle based question निकलना होता है, किसी घड़ी में 5 बच के 30 मिनट हो रहा है तो दोनों सुनियों के बीच में angle क्या है, ये निक निकलना रहता है, defective clock को लेकर के जैसे माली घड़ी slow चल लई है, 10 मिनट, 15 मिनट, इस बेस पे भी question इसमें बनता है, और calendar में date और day निकलने का जो question है, ये बनता है, जैसे बड़े को लेकर के question इसमें arise होता है, कब उसका बड़े पड़ेगा, या फिर next उसके बड़े पर, ये नहीं है, जिससे आपको समझ में नहीं आता है, तो YouTube का सहरा बिल्कुल अप लीजिए, और उसमें बहुत से जगों पे बहुत अच्छा तरीके से इसको पढ़ा गया है, तो हहां से आप चाहें, तो सौट्स नोट भी बना सकते हैं, नेक्ट है basic science and engineering में, तो पहले week में ह कह रहा हूँ, और होता क्या है कि अगर माल ये किसी दिन नहीं पढ़ पाते हैं, तो अगले दिन भी आप उसको cover कर सकते हैं, अगर आपका नहीं भी हो पाता है, तो weekly ये जो target आप सेव करके रखिये और इसी क्याधार पे हो सकता है, दस दिन में आपका complete हो पाए, तो दस द आप धीरे-धीरे करके नहीं complete करेंगे chapter, तो बाकी आपको एक-एक दिन में आपको math के दो-दो chapter भी complete करने पढ़ जाएंगे, एक-एक week में, sorry, आपको दो-दो chapter भी पढ़ने पढ़ सकते हैं, अगर उस बार भी नहीं आप पढ़ेंगे, तो और भी आपका pressure होगा, और subject इस इसमें application से related बनते हैं, तो इसमें अगर numerical भी अगर एकाद आप कर लेते हैं, basic जैसे माल ये reflection of light आप chapter पढ़ लिए, इसमें simple theory है और इसके application आपको पढ़ने है, light chapter में आपको application पे ज्यादा ध्यान देना है, जैसे माल लिए कार के rear mirror में क्या कौन सा mirror यूज होता है, या फि चोटे चोटे application से related जिसमें जो question बनते हैं, आपको इसमें बहुत ज्यादा ध्यान देने जिरुवत है, reflection से related, law of reflection and reflection परावरतन के नियम क्या क्या है, diffraction और interference को लेकर के थोड़ा सा आप पढ़ लेंगे, तो हो सकता है CBT2 के लिए भी और अच्छा हो जाए आपके लिए, numerical इसमें ध्यान देने हैं, जो law of reflection और reflection से numerical बन सकता है, science theta से वाला जो formula होता है, उसके अलावा application पर ज्यादा थोड़ा सा आपको focus रखना है, इसमें जो छोड़ी छोड़ी चीज़े होती हैं, जो इसका huge है light का, वो आपको याद रखने हैं, तो दूसरी week में आपको basic science है, न बहुत important है, CBT2 पे भी एक आत question इससे बन जाता है, तो self, पहला chapter रहेगा, कोसी का आपको cover करनी है, दूसरा है पाचन तंतर cover करना है, अब यह देखिए, अगर आप NCRT से पढ़ते हैं, तो बहुत अची बात है, अगर शुरुवात है अभी, तो NCRT को अगर आप prefer करेंगे देखे, group D का जो paper हुआ है, उसमें पहले से जो इस तरह से question आते थे, उस तरह से नहीं आये है, NCRT को उसने target किया हुआ है, और NCRT से question पुछा जा रहा है, तो अभी आपके पास time है, तो NCRT थोड़ा सा time taking होता है, और हर chapter को बहुत अच्छे से समझाया भी गया रहता है, अगर आप उससे पढ़ेंगे, तो अभी धीरे धीरे चीजें समझ में भी आ जाएंगे, नोट्स भी आपके अच्छे से बन जाएंगे, बाकी आप चाहें तो YouTube का साहरा बिलकुल आप ले सकते हैं, कोई भी topic अगर आप सर्च करेंगे, तो उससे बहुत अच्छे अच्छे को तो कवर करी रहे थे, नोबेल प्राइज को हमनों कवर किया था, रहमन मैकसे से पुरसकार को कवर किया था, इस्टेटीग जीक में हम लोगों ने पढ़ा था, नेसलल पार्क, वालिलाफ सेंचुरी, वाइस पेर रिजर और एनिमल्स, किस नेसल पार्क में कौन से एनिमल के लिए फेमस है दूसरे वीक में हमारा जो टारगेट रहेगा वो करंट फैर और इस्टेटिक जी को लेकर के रहेगा मन्थली में तो आपको पढ़ने है उसके बाद इस वीक में आपका डियो टारगेट रहेगा ओलंपिक और कॉमन वल्थ गेम से रिलेटर जो कोशन है आप इस वीक में रीवर और इट्स ओरिजिन भारत में जितनी नदियां है और उसका जो उदगम अस्थान है वो आपको पढ़ना है बहुत ज़्यादा इसमें बड़न लेकर के नहीं चलना है यह चेंज नहीं होता है इसलिए इसको स्टेटिक जीके बोलते हैं रीवर और इट् इसका नहीं है लेकिन सीबीटी वन भी तो आपको क्वालिफाई करना है तो जनरल नालेज में मैं कहूंगा एंसेंट हिस्ट्री जो प्राचें इतिहास है वहां से आप सुरुआ करिए कम से कम 200 अब्जेक्टिव कोस्चन आप उसको सॉल्व करिएगा अब यह कोस्चन आप कहां से करेंगे देखे यह तो प्रिवेस एर वेपर आप खरीद दीजिए या फिर जीके का जो अलग कोस्चन वायंक रहता है जैसे आप करी सकते हैं रुपमडी का प्लेटफर्म का करी सकते हैं तो इसमें से अगर आप पर्टिक्लर जीके के जो कोस्चन है आप देखेंग लेकिन अगर रेलवे वाले तैयारी कर रहा है तो रेलवे का भी कोस्चन पहले पढ़ेंगे जो पहले रेलवे में आये हुए हैं तो आपके लिए ज्यादा बहतर होगा वैसे इसमें कोस्चन में बहुत ज्यादा चेंजे नहीं देखने को मिलता है तो इस वीक शिरिफ आपसे वो question गलत ना हो इसका आपको ध्यान दे रहा है तो second week में जो target था मैंने आपको बता दिया aptitude से related math में क्या पढ़ना है आपको उसके बाद से strategy के basic science and engineering में बता दिया मैंने general science में बता दिया और current affair और general knowledge में आपको क्या पढ़ना है reasoning में भी क्या पढ़ना है वो सभी चीज़ें मैंने cover कर दी है तो इस week आप please upload target complete करियेगा हो सकता है week one का पहले week का जो target है बहुत से लोग नहीं पढ़ पाए होंगे वो video भी अगर आप देखना चाहते हैं तो playlist में जा करके देख सकते हैं नीचे description में भी मैंने उसका link दिया हुआ है अलग से मैंने इसका playlist भी बना दिया है तो अभी आपके पास बहुत अच्छा time है अभी से आप पढ़ाई start करेंगे थोड़ा थोड़ा करके भी पढ़ेंगे तो भी आपका जो है इक्जाम तक आने से बहुत पहले ही आपका complete हो जाएगा जिनका भी पहला attempt है इस बार रेलो में तो वो लोग mock test देने से थोड़ा सा बचिएगा पहले मंत में आप mock test मत दीजेगा अभी थोड़ा सा subject कम सकम 2-3 chapter complete कर लिजे ये 3-4 chapter उसके बाद से आप mock test दीजेगा mock test बहुत ज़रूरी है उसको भी मैं इस weekly plan में include करूँगा लेकिन अभी नहीं अभी आपको कम से कम 4 या 5 week का target आपको complete करना है देखिए अगर आपका एक week में complete नहीं हो पाता है तो आप उसमें time ले सकते हैं बहुत ज्यादा उसका प्रेशर नहीं है लेकिन मैं पर week में ही इसको अप्लोड करूँगा बहुत से ऐसे हैं जो टार्गेट कंप्लीट करके पढ़के उसके बाद से हमको message कर रहा है कि सेकेंड वीक का आप